Hello Dear Students, So, आज की जो क्लास है, इस इस फॉर क्लास 6 ठीक है? And Students, तोड़े इन इस क्लास, I will explain a story of Unit 1. Actually, there are three sections in Unit 1, means that in Unit 1, there will be two story and one poem, okay? So, बिटा इस story में जो है, यानि Unit 1 में जो है, आपके दो stories नहीं section A और section B में story मिलेगी, और section C में poem मिलेगा, तो आपका जो ये unit है, Wits and Humor, इसका आज हम लोग section A, section 1 के हम लोग स्टोरी जो है, क्या करेंगे, read out करेंगे, इसके आद में आपको question answer इसका provide करा हूँगा, तो जिन भी बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है, बेटा आप नीचे देखिए, red color से subscribe button लिखा होगा, subscribe लिखा होगा, उसके आप click करिए, चैनल को subscribe कर लिजी, और बगल में बने bell icon को भी प्रिस करकी on कर लिजी, जिससे कि दुबारा कभी भी मैं कोई भी वीडियो अपडेट करूगा, तो आपको notification मिल जाएगा, ठीक है, तो आई देखिए, start करते हैं, इसमें जो section नहीं बटा, उसमें की जो story पहला है, वह बीर बल्स, विट्स, इस आहिट, तो आई इसको हम लोग start करते हैं, so इस्टोरी देखिए, हम बुग आगे है, section A, story है, बीर बल्स, विट्स, एन, इस आहिट, चलिए, stories के हम लोग इस्टार्ट करते हैं, और ज्यादा deep में तो मैंने explain नहीं करूँगा, या दरवाइस, वीडियो काफी लंबी हो जाएगी, तो आप लोग स्टोरी समझने की कोशिस करिएगा, और attentive होके सुनिएगा, वीडियो को like भी करते जाहिएगा, ठीक है, जिससे पता चले कितने लोग attentive होके वीडियोज को देख रहे हैं, तो देखे, एमपरर अकबर वोज वेरी फॉन्ड ओफ डेलेसियस, चीजों को प्लीज आप समझते जाहिएगा, जिससे की कोई भी confusion ना हो, एमपरर अकबर वोज वेरी फॉन्ड ओफ डिलिकैसी एंड हैड़ ग्रेट टेस्ट ओफ पान इस्पेसली फॉर दोज माउथ वाटरिंग वन्स डैट शौकत अली हिस ओफिसियल पान वाला रोल आउट, इस्टुडेंस देखें इसमें इंपरर अकबर की स्टोरी है एक छोटी सी जिसमें यह बता गया कि इंपरर अकबर थे जो है वो बहुत ही स्वाद के प्रेमी थे यानि कि उन्हें कई तरह के लाजिस चीजों का जो है खाने का शौक था और जो सबसे ज़्यादा पसंद था टेस्ट जिसका सबसे ज़्यादा अच्छल का था वो लगता था किसका पान का और उनके उनका एक पान वाला था कौन शौकत अली कौन पान वाला था शौकत अली था इस मिसले उसका जो मुह में पानी ला देने वाल जो पान जो बनाया करता था रोल डाउर बनाया करता था उनका जो ओफिश ये कौन था पान उनका एक उफिशियल यानि पान वाल था उनका एक जो में पान वाला था दरबारी पान वाला था कह सकते हैं जिससे हमेशा पान लिया करते थे और उसका पान वहाँ फेमस था उसके पान को याद करके क्या आ जाता था मुह में पान ही आ जाये करता था यह यहां पे जो उसकी क्वालिटी बताई गे उसके वह बहुत जादा शौकीन थे हमागे देखे क्या बताते हैं कि अब देखे है क्या हुआ क्या हुआ यह दुर्भागी क्या हुआ है क्कंवाथ थे वह तो पान बनार रहे थे उपर से चूना लगाया जाता है जब वो उसा जब में बहुते हो जाता है जाए की हुआ जैसी इंप बाइट जोहें पान का जो है मुमे लिया उनकी जो टंग थी वो क्या हो गई इसा अशान लगा चैसी किया रख दिया गया हूं आग रख दिया गया हूं अब बहुत ज्यादा क्या हो जाते हैं क्रोधित हो जाते ही और इसके बाद वह जो है he sent for सौकत- अली यानिक मुंदिध सौकत अली था जो पान वादाइब था उसको क्या करते हैं वह अपने पान मेकर इन दे सिटी यो डिजर्व दस सेवरेस्ट पॉनिश्मेंट यो कियरलेस रेच अब जैसे ही जो है इंपरर जो थे उनकी जो निगाहें किसको पड़ती है शौकत अली की उपर पड़ती है वो फ्यूम्ड हो जाती है निकी गुस्चस एक दम लाल हो जाती है और कहते सबसे अच्छे पानवाले हो और कहते क्या है कि तुमको तो सबसे जो है गंभीर भाइन की सवरेस्ट जो है घोर पणिश्मेंट क्या देना चाहिए तुम्हारे इस लापरवाही के लिए जो तुम लापरवाही किया है। इस के लिए तुमको बहुत ही कठोड धंड मिलना चाहिए इंच सौकात अली उसको लेख और सौकात अली गदısı कांपनी लगता है कैसे जैसे कि हवा में कोई पती कांपती है लीफ कांपती है ज से वह वह भी क्या हूंता स्परेंद ने लगता है और गो fetch me a bag full of best lime thundered the emperor फिर इंपरर जो है गुराती हो कहता है जाओ और मेरे लिए तुम क्या जो अच्छे जो best lime जो सबसे अच्छा जो चूना होता है वो चूना एक bag भरके ले आओ अब आगे देखते हैं क्या होता है शोकत लगा क्या है कि मैं लाइफ शायद बच गई है चल्दी से जाता है उस्से प्रिश्मन की चूना को यह किसको देना है राजा को देना है बड़ उसके बात क्या घटना होने वाली थी वे शौकत अलीया को अंधा नहीं था सोखत अलुल के लोगा उसे यह punishment है भी थे दी गए कि तुम्हें क्या करना है चूना खरीद करके सबसे चूना खरीद करके राजा को देना है भी जल्दी से बगल के दुकान में जाता है और क्या करता चूना खरीद यह आता है सो इसे नहीं देखिए हम लोग आगे हैं नेक्स्ट पेज़ पे और देखते हैं आगे स्टोरी में क्या है सो हैव यू स्टार्टेड मेकिंग पिकल्स फो दे इंटार नेबर हुड आज शॉप कीपर जैसे वह चूना खरीदने के शॉप की परस की पास जाता है वो खुशने से पुछता है रही इतना सारा चूना खरीद रहा हूँ क्या तुम सारे पढ़ मुस्यों के लिए क्या बनाने वाले हो अचार बनाने वाले हो क्या क्या शायद अचार में साथ इसका यूस किया जाता होगा तब है उसने ऐसा पूछा कि तो आफ़ पोर्स नोर बिल्कुल नहीं आपुली फॉल्लाइन फॉल्लों के इंपरार के वल्लों कर रहा हूँ क्यों और शॉकर्द ली काफी चिंतित था और फॉल्लाभी हुआ था अब आगे देखे, don't even think of disobeying that order, said महेजदास, who was observing the entire episode, I know that you haven't asked for it, yet I would like to give you a piece of advice. अब आईोप आप लोगों को पता ही हो का महेजदास कौन है, तो महेजदास के बारे में आप लोग अच्छी तरीकिस जानते हो कि बीरबल का निक नेम था महेजदास, उनका नाम पहले नाम महेजदास था बच्पन में, बाद में नाम बीरबल था, बीरबल वहीं पे बैठे सब कुछ सारी घटना को आबजर कर रहे थी और तब ही जब वह सौकत अली वहां पर लाइम चुना खरीद रहा था वो कहते क्या बिल्कुल तुम्हें जो है बिल्कुल भी राजा की जो और उसको डिस ओबी करने का ना मानने की गलती बिल्कुल भी मत करना और वो क्या करें सारी घटनाओं को वो आबजर कर रहे थे कहते हैं कि I know you have not asked for it कहते हैं तुमने मुझसे कुछ पूछा नहीं लेकिन फिर भी मैं तुम्हें एक advice देना चाहता हूं कौन बोलते हैं महेजदास यानिकी बीरिबल बोलती हैं आल राइड बट बीक्विक शौकत अली सेट इस वाइस नाव अक्रॉक हाविंग अ बिग बाउल आफ फुल और प्यूर घी बिफोर यू गो तो दे रायल कोट सेट महेजदास अब महेजदास जो हैं कहते हैं कि ठीक है वो शौकत अली क्या बोलता ठीक है जो भी advice देना है जल्दी करो क्योंकि मुझे क्या करना जल्दी राजा के पास पहुँचना है वो जो घृता सा गुराते हुए आवाज में क्या करता है बोलता है कि अब बिक बॉल ओफ फुल प्योर घी बिफोर यू गो ते रॉयल कोट दर बार में जाओ अपने साथ तुम गया कोड़े से बॉल में प्योर घी भी साथ में ले जाना यू हवेंट नोटिस्ट माई पोर्ट बेली हैव यू सेट शौकत आई कांट इवें ड्रीम आफ टेकिंग ड्रॉप ऑफ घी फॉगट अब फुल अब शौकत अली जो है सप्राइज हो जाता कहता है कि अरे क्या तुमने ये मेरे के बारे मैं नहीं सुन सकता हूं तुम तो पूरे एक बाउल जो है की खाने की बात करें मतलब की एक बाउल घी जो मैं कैसे खा सकता हूं जो तुम बोल रहे हो रोयल कॉट जाने से पहले कि मैं एक बाउल घी खा लूँ कैसे पॉसिबल मैं इतना मोटा मैं तो एक बोन घी भी ना टच करूँ अब देखिए the shopkeeper suddenly spoke up and said said that one should not ignore महेजदास advice look all the more worried now शौकत paid for the lime 100 out of the shop अब देखिए है क्या वहीं पे shopkeeper जो है advice कि देता है कि कभी भी जो महेजदास से उनकी किस advice को इगनूर ना करो जो कि वो जो कुछ भी कहते हैं उसके के पीछे को इंपॉर्टन दीजन होता है looking all more worried now अब सौकतली और भी जदा वरीड हो जाता है चिंतित हो जाता है और जल्दी से वो क्या करता है जो चूनने के जो पैसे होते हैं वो जो है जल्दी से shopkeeper को देता है और देने के बाद जो है वो निकल पड़ता है जो जोब से हमिए ऑ्गो याफ हो फो ऑद लगिन वो लाद थाहाां फोलों फो जो मैद हीआ आप देखे शौकतली भागे भागे कहा पहुंचते हो जल्दिस अपने वाइप से कहते हैं क्या मुझे घर का बनावा शुद्य देशी जल्दीस जो है एक बावल भर के तो अब उनकी वाइप तो कहते हैं यह आज लगता है बहुत जदा भूकी हैं क्या और वो काफी सर्प्राइज हो जाती क्या आज यह घी कहां से इसके डिमान कहां से कर बैटे हैं लेकिन अपने हजबेन का जो एक फेस का एक्सप्रेशन था वो देखने के बाद उनकी हिम्मत नहीं पड़ी कि वो आगे कोई और और कॉस्चन जो है वो अपने हजबेन से पूछे उन्होंने बिना कोई कोशन पूछे क्या किया अपने हजबेन को जो घर में सी जो सबसे बड़ा बोल था कटोरा था उसमें घी जो है डाल के दे दिया एं सबसे जदा शॉकिंग तो ये था कि एक ही घोट में जितनी the court he placed it at the feet of the emperor who summoned two of his guard to take shawkat out make sure he eats all the lime set emperor pity me dear emperor I'll die if I eat all that lime shawkat ali burst into tear अब shawkat ali भागा भागा दर्बार में जाता है और वहां पे क्या करता है जो वो लाइम ले जाता है चुना ले जाता है वो जो है राजा की कदमों में रख देता है फिर राजा क्या करता है मनें दो कि ऐसा करो shawkat ali को यहां से ले जाओ और क्या करो कितना ध्यां देना कि जिदना भी यह lime ले आएं कि यह पूरा-पुरा-पुरा-पूरा lime कि सको खहना है यह shawkat ali को ही खाना है तो जाता है है माराज मुझे मुच्के आप क्या करिए दया करिए और वह आशों में फूट फूटर क्या करता है रोने लगता है अब देखिया कि क्या होता है यह डिजर्विट सेट दा इंपरोर टर्न हिस फेस अवे दा गार्ड ड्राइट सौकवतली तुदा कोट्रियार्ड फिलिंग सौरी फॉर थे हैल्पलेस मैं स् चारे जो वो गार्ड्स होते हैं यहां पे देखिये क्या बोलते हैं यह डिजर्विट यानि कि जो राजा बोलते हैं नहीं तुम इसके जो है काबील हो मतलब तुम तुम इसके उत्तरा कहने मतलब ही तुम को यह तुम को दिया है तुम्हें मिलना चाहिए तुम्हारी गल् स्टार्ट करो शुकत अलिस स्टार्ट इटिंग अब लाइम खाना स्टार्ट कर देटा है इस चर्ण इन पेंड उसका जो एस्टमक था दर्द की मारे एकदम कराने लगता है वो he felt terribly sick and his teeth they felt sore and sensitive उसके दांट थे वो एक्दम sensitive हो जाते हैं और बहुत ही बुरी तरह से वो क्या महसूस करता है बीमार महसूस करने लगता है when the emperor appeared in the court a little later फिर कुछ देर बाद जो है court याद में जो है emperor दिखाई देते हैं अब चले देखते हैं अगले page पे क्या story है socials हमा आगे है next page पे अब देखते हैं आप story क्या है आयोब आपको समझ में आ रहा होगो स्टोरी की एक दो बार आप पढ़ेंगे ना देखेंगे वीडियो को तो आपको समझ में आ जाएगा ठीक इसके बाद मैं इसका कोश्र आंसर का नहीं किया है तो इंस्टॉल कर लीजिए और वहां से जोईन कर लीजिए इस टेलिग्राम पे मैं आपको सारे पीडियाफ सेंड कर दूँगा चलिए देखते हैं आगे अब जो राजा जो तुरंट क्या करता है गार से पूछता है कि आरे क्या इसने पूरा लाइम नहीं खाया था क्या जो यह जिंदा बच गया तो कि यह मालिक इन्होंने जो है पूरा चुना खाया हुआ था पिर यह इदन ठीक ठाक कैसे है अब वो शौकत अली तरह मोटा है औ पूछता है क्या यूर मैजेस्ट्री दे मैन बोट एंड सेट आई हैड अब बोल आफ गी बिफोर आई कें पिड़कूर्ट ही वोस तुवीक तुगेट अब और यू आर नॉट डैट वाइस तुनू जट वाट आई हैड इन माइंड हू गेव यू तब्राइड आइडिय अब जो है सौकतल जड़र राज कीदर मूरता है है हैं राजा जब आपके कोट में आनेंस पहले पहले बाउल गी पी लिया त마 तुन फ्रहाल वो काफी कमजोर था चुट्र עज हिसे पहले की कहता मैं प्याकि एक ब़ूल गीम अवी प्रहाल की हूं समझ सको कि मेरे दिमाग में क्या चल रहा है तो फिर आखिर तुमको ये इतना समझदार इतना बेहतरी आइडिया किस ने दिया इंपरर ने पूछा अब शौकत अली क्या कहता है सौकत अली हकलाद ही बोलता कि जब मैं शौकत पे गया था वहां मेरी एक मुलाकात हुई एक व्यक्ति से जिसका नाम क्या था महेजदास था महें शौकत पूछते हैं यू मिन्स बीरबल मतलत वहारी मुलाकात किसे हुई बीरबल से हुई दे इंपरर वाइस ग्रीव सौफ्टर नाओ अब इंपरर की जो आवास थोड़ी से सौफ्ट हो जाती है और अब सौकत अली क्या कहता है अब देखी यहाँ पर जो राजा है वो बोलते हैं कि अच्छा तो बीरबल ने तुमको जो है बोला कि रॉयल कोट में जाने से पर तुम क्या करो एक बाल जो है घी पी के जाओ सौकत अली इस बात को कंफिस करता है सौकार करता है कि हाँ वो बीरबली थे जिन्हों ने शौकत अली रिटरंड वित महेजदास ते यंग मैन बोड एंड वेटेट फॉर इंपरर तु स्पीक और कहते हैं कि अरे तुहारी जो लाइप बची किसकी वज़ए बची है बीरबल की वज़ए से बची है जाओ और तुम क्या करो उनको बीरबल को ढूंड कर मेरे पास ल करते हैं बीरबल डिट यू तैल दिस रेच तो ड्रिंग डैट बोल अफ घी येस यू मजेस्टी आइड वन ड़स एट वन हैस्टू इट सम्थिंग याट कुट कॉड़ और लाइनिंग तो इस्टमक तो इंपरार अगब लुक्ट अट बीरबल इन्रेज अब देखी बीर बीरबल जो पूछते हैं बीरबल से पूछते हैं राजा कि क्या तुमने ही जो है इस पापी को क्या बोला था एक बाउल घी पीने के लिए बोला था तो बीरबल करते हैं मेरे मालिक मैंने ही बोला था मैंने ही ऐसा किया क्योंकि जब अगर ये एक लाइम जो चूना था में सा क्या दिया जाता है घे उटता है और लाइम खाने के परे से ऐसा ही हुआ करता है अब जो इंपरर अकबर थे वो क्या करते हैं बीरबल की तरफ देखते हैं और forgive me your majesty had it not been for that bowl of ghee, the poor man would have been dead by now बीरबल replied, he deserved the punishment the emperor road, he burnt my tongues and how dare he अब इससे बीरबल जो क्या करते हैं उससे राजा साब से कहते है कि आप प्लीज इसको क्या करती है कि यह बीरबल क्या करते हैं कि यह जो है एक बाल गही की बात नहीं है ठीक है अब चुकि जो बीरबल थे समझने कोच करें कि हाँ पी क्या कहते हैं Had it not for the ball of key the poor man would be died by now अगर उसे अब तक गड़ गी ना पिया हो तो तब तक उसकी क्या हो चुकी होती मृत्य हो चुकी होती ये बीरबल रिप्लाइक करते हैं तो इस पर राजा क्या बोलते हैं he deserves the punishment जो शौकात अली हैं वो इस punishment को deserve करते हैं क्यों क्योंकि उस शौकात अली क्या किया है उसने मेरी tongues को जलाया है उसकी इतनी हिमत कैसी हुई तो आई आगे story को finish करते हैं कि राजा साहब ने फिर शौकात अली को माफ किया कि नहीं माफ किया आगे क्या हुआ आगे क्या हुआ आप लोग बिटाई सारी world meanings भी आप लोग लिखते चलिए आप लिए बहुत यूसफुल होगी तो students हम लोग लास्ट पेस पे आगे हैं चलिए इसको story को finish करते हैं जब क्रोदी दो करके राजा बोलता है कि इसने मेरी जीप को जला दिया तो बिर बिर बल कहता है कि हे महराज आप क्या करिए आप सौकत अली को माफ कर दीजे क्योंकि ये सहर में सबसे अच्छा पान बनाता है और आप खुद ही बताए अगर इसके मृत्य हो जाए ये नहीं रहेगा तो इसका substitute आप ढोल के कहां से ले आएंगे शौकत अली बोड़ अगीन बट ही कुड नॉट गेट इस हैड बिलू दे लेवल अफ इस नॉवल थैंक्स तो इस पॉर्ट पैली लेकिन शौकत अली भी क्या करता है नीचे जुकता है लेकिन अपने उस मटके जैसे जो है पेड़ की विसे जादा नीचे नहीं जुक पाता है और उसके ये बेली को बहुत-बहुत धन्यवाद यहां प्यार्पित किया जाता है क्यों कि उससे थोड़ा सा राजा का जो मू पॉरट मुझे ये पानिशंवर्वत दिया मुझे तुह ये पानिश्मंट देना चाहिए था कि तुम्हें जो है जो है जो है GROUND को टच करना है ये भी ये पानिश्मžeन मुझे तुमको देना चाहिए था जो है डे थे डाट मेड मोस्ट сторон फोर लो और वही सबसे बेहतर होत गो मेक यो पान फॉरस जाओ और हमारे लिए पान बनाओ I am dying for one मैं पान के लिए बहुत बेताब हूँ बहुत जो मेरा खाने का मन कर रहा है Do you have anything to say to that Beerbal? No sir, nothing at all फिर बीरबल से कहते है कि आप तुम्हे कुछ कहना है फिलाला भी बीरबल कहते हैं नहीं मुझे बिल्कुल अब कुछ भी नहीं कहना है सो इस्टोडी देखिए आप फिलिश को हो गई देखिए कैसे जो है बीरबल ने जो शौकात अली की प्राणू की रक्षा की तो बेटा देखिए आगे की जो मैं आपको पीडियाफ्स प्रवाइड करते हैं सो शौकत अली वोस ट्रेंबलिंग बिकॉज ही वाज एल आफ्रेट फिलिंग कोल्ड या फिलिंग फैवरिश आप सभी लोग इसका आंसर दीजिए तो आई होप आप सबको पता चल गया होगा किसका अंसर क्या होगा इसका जो क्लेक्ट आंसर हो जाएगा क्या हो एक अफ्रेट शौकत अली वोस ट्रेंबलिक बिकॉज ही वाज अफ्रेट वो काफी डरा हुआ था नेक्स्ट कोशन देखते हैं शौकत अली वोज रिलीव्ट वैन ही हर्ड एट इंपरर वांटेड हिम तो गो और बाया बैग फुल आफ क्या लाइं आपका फॉर्थ ऑप् अफ्रेट वोज ओनली देखते हैं अगला कुश्ट देखते हैं महेज दास वाज लुकिंग एड इंटार एपिसोड इस्टूड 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 यह त्राइं यह अब्जर्विंग यहां पे क्या आप्शन सही होगा तो एक और इस्टूड इस्टूरिया आपका ट्राइब कर देट विल बी औब शर्विए नाव लास्ट आई नो डैट यू यह वंट आस्क फॉर इट वाट इस इट इन दिस लाइन पान घी लाइन और एडवाइस के लिए और आडवाइस के लिए यह यह जो एम सी किव से फिनिश हो गया है चल दें नेक्ट पेज पे आपको जो भी मैं वीडियो अपडेट करो आपको इसली नोटिफिकेशन मिलता रहे और नोटिफिकेशन बेल को भी आउन कर लिजेगा तो आप इसका स्क्रीन शॉट ले लिजिए जिससे कि आपको क्वेश्चन को लिखने में कोई प्रॉब्लम ना होगी आपको स्टोरी समझ में आई हो कि सब लोग वीडियो को लाइक करेगा और जितने भी आप ग्रूप में जोड़े हों जितने भी आपको फ्रेंड सर्किल में जो इस क्लास में पढ़ते हों आप सब को ये वीडियो शेयर करें जिससे कि इस लॉक्डाउन में वो सभी लोग इस